बीजेपी के नेता पहले तो भड़काऊ बयान देते हुए, नफरत फैलाते हुए ही पाए जाते थे, लेकिन अब ये लोग जबरन वसूली भी करने लगे हैं। लोगों को डरा धमकाकर पैसे वसूलने लगे हैं। कभी बीजेपी के लोग सवाल पूछने पर माफिया मंगवाते हैं, उसकी वीडियो बनाते हैं, सोशल मीडिया पर शेयर कर देते हैं। लेकिन अब इन लोगों ने वसूली का काम भी शुरू कर दिया है और आप लोगों को जानकर हैरानी होगी कि ये काम बीजेपी के किसी छोटे मोटे नेता ने या कार्यकर्ता ने नहीं किया, बल्कि देश की वित्त मंत्री भाजपा की सीनियर लीडर Nirmala Sitharaman ने किया है। इनके ऊपर चुनावी बॉन्ड के जरिए जबरदस्ती पैसे वसूलने का आरोप लगा है, जिसके बाद कोर्ट ने इनके खिलाफ FIR दर्ज करने का आदेश भी दे दिया है। दरअसल बेंगलुरु की एक स्पेशल कोर्ट ने 27 सितंबर को वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman के खिलाफ FIR दर्ज करने का आदेश दिया है। एफएम मैडम पर Electoral Bond के जरिए जबरन वसूली का आरोप लगाया गया है। जनाधिकार संघर्ष परिषद के आदर्श अय्यर ने बेंगलुरु में शिकायत दर्ज करते हुए Nirmala Sitharaman के खिलाफ कार्रवाई करने का निर्देश देने की मांग की थी, जिसके बाद इनकी याचिका पर सुनवाई की गई और वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman के खिलाफ FIR दर्ज करने का आदेश दिया गया है। बेंगलुरु की पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव कोर्ट ने इस मामले में देश के केंद्रीय वित्त मंत्री के खिलाफ ये कड़ा आदेश दिया है। अदालत ने बेंगलुरु के तिलक नगर पुलिस स्टेशन को FIR दर्ज करने का आदेश दिया है। बताइए दोस्तों, बेंगलुरु की पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव कोर्ट देश की वित्त मंत्री के खिलाफ FIR दर्ज करने का आदेश दे रही है, क्योंकि इनके ऊपर जनाधिकार संघर्ष परिषद के आदर्श अय्यर ने जबरदस्ती धमकाकर पैसे ऐंठने का आरोप लगाया है। कितने अफसोस की बात है कि देश की वित्त मंत्री पर यह आरोप लग रहे हैं कि वो Electoral Bond के जरिए जबरन पैसे वसूलने का काम कर रही थी। इस मामले की अगली सुनवाई 10 अक्टूबर को होगी। लेकिन सवाल तो ये उठता है कि ऐसे संगीन आरोप लगने के बाद मंत्री मोहिद्दी इस्तीफा देंगी या अपनी ताकत का इस्तेमाल कर कर FIR करने वाले से माफी मंगवाएंगी। दोस्तों, ये पहली बार नहीं है जब सीतारमण पर ऐसे आरोप लगे हों। इससे पहले भी इन्होंने लोगों से माफिया मंगवाई हैं, क्योंकि वो लोग इनसे सवाल पूछ रहे थे। Nirmala Sitharaman तमिलनाडु के कोयम्बटूर में आयोजित एक एमएसएमई बैठक में हिस्सा लेने के लिए पूछी थी। इसी दौरान लोगों को वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman से बात करने के लिए बुलाया भी गया था। इन्हीं लोगों में से अन्नपूर्णा स्वीट्स के मालिक श्रीनिवासन ने जीएसटी से जुड़ी अपनी परेशानी मैडम को वो बताने लगे थे। वो कहने लगे थे कि मेरी मिठाई की दुकान है जहां पर मिठाई पर 5% जीएसटी लगती है, नमकीन पर 12%, सादा जो बन होता है उस पर 0% मतलब कुछ भी जीएसटी नहीं लगती, और जो क्रीम वाला बन है उस पर 18% लगती है। श्रीनिवासन सीतारमण को बता रही थी, अपनी परेशानियां बता रही थी कि क्रीम से जो भरा बन होता है उस पर 18% जीएसटी लगाया जाता है, जबकि सादे बन पर कोई नहीं लगता। इसकी ग्राहक जो है वो शिकायतें करते हैं, इसलिए आप जीएसटी को थोड़ा सरल कर दीजिए। बस यही बात थी जो शायद Nirmala Sitharaman को इतनी ज्यादा बुरी लग गई कि अन्नपूर्णा स्वीट्स के मालिक श्रीनिवासन को Nirmala Sitharaman से पूछे गए अपने इस सवाल को लेकर माफी तक मांगनी पड़ी थी। 24 घंटे के अंदर श्रीनिवासन को बुलाकर माफी मंगवाई गई थी, जिसका वीडियो बनाकर उसे बीजेपी की तमिलनाडु यूनिट ने सोशल मीडिया पर भी पोस्ट कर दिया था। मतलब देश के वित्त मंत्री से कोई अपनी समस्या बताता है तो उस पर ध्यान देने की जगह इस बात पर ध्यान दिया जाता है कि उससे माफी कैसे मंगवानी है। और फिर एक बार अब इनके ऊपर डरा धमका कर पैसे वसूलने के आरोप लग रहे हैं। वैसे जिस तरह से मैडम साहिबा पर आरोप लग रहे हैं, ये मुद्दा देश में होने वाले कुछ राज्यों के विधानसभा चुनाव में बड़ा मुद्दा बन सकता है, जो बीजेपी के लिए बड़ी चुनौती भी उभर कर सामने आएगा। खैर दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है, जिस तरह से Nirmala Sitharaman पर अब FIR हो गई है, डरा धमका कर पैसे वसूलने का आरोप लग रहा है, क्या लग रहा है आप लोगों को इस वीडियो पर? हमें अपनी राय जरूर दें और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।